दोस्तों आज हम बात करेंगे Instagram में Content Monetization policy Issue के बारे में। दोस्तों कि कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी जो होता है Instagram में, ये होता क्या है, ये आता क्यों है दोस्तों, और इसे आने से हम जो है कैसे रोक सकते हैं, और यदि ये आपके अकाउंट में आ गया है तो आप इसको फिक्स कैसे करेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट बात दोस्तों कि यदि आपके अकाउंट में ये इशू जो है कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी वाला ये आ गया है और आप इसको फिक्स नहीं करेंगे तो क्या ये आपके अकाउंट को डिलीट भी करा सकता है या नहीं करा सकता है, सारे चीज़ों को दोस्तों हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू जो होता है ये होता क्या है। तो Instagram जो है दोस्तों इसने मोनेटाइजेशन से रिलेटेड एक पॉलिसी बना रखा है। यदि आप इस पॉलिसी को वायलेट करते हैं यानी कि तोड़ते हैं तो आपको इस तरह का problem content monetization policy issue का प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकता है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू जो है ये आता क्यों है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा टर्म्स एंड कंडीशन लिखा हुआ है। यदि आप स्टैटिक वीडियो बनाते हैं, ठीक है, स्टैटिक वीडियो में आ गया दोस्तों कि यदि आप कोई वीडियो बनाते हैं और उसमें जो है जैसे कोई इमेज हो गया, ठीक है, और उसमें एक ही इफेक्ट लगा के कुछ लिख के और वीडियो को डाल देते हैं तो इस तरह का प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिल सकता है। या तो फिर इमेज है, ठीक है, वीडियो नहीं है, वीडियो की जगह में इमेज है और उस इमेज में आपने पोल वगैरह बना रखा है या उसमें कुछ लिख दिए हैं और कोई भी इफेक्ट डाल के उसको डाल देते हैं यानी कि पोस्ट कर देते हैं तो आपको इस तरह का प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। और यदि आप स्लाइड शो वाला वीडियो बनाते हैं यानी कि इमेज डाल डाल के वीडियो बनाते हैं, उसमें कुछ लिख देते हैं और कोई इफेक्ट डाल के उसको पोस्ट कर देते हैं तो उस वीडियो में भी आपको इस तरह का प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकता है। इसके अलावा लूपिंग वीडियो, मतलब एक ही चीज़ को आप रिपीट कर करके दिखा रहे हैं। उसके बाद बहुत सारा है, देखिए इतना सारा है कि जैसे मैं हिंदी में करके आपको थोड़ा सा जल्दी जल्दी पढ़ के समझा देता हूँ, ठीक है। देखिए कितना सारा यहाँ पे लिखा हुआ, नशीली दवाओं, तंबाकू या शराब का सेवन, निवस्त्र करना या यौन व्यवहार, इस तरह का यदि आप डालेंगे तो भी आपका मोनेटाइज नहीं होगा। इस तरह का इशू देखने के लिए आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए सामाजिक मुद्दों से जुड़ा चीज़, जैसे कि आप जो है बहस नहीं कर सकते हैं लिंग पे, आयु पे, राष्ट्र मूल पे, राजनीतिक पे, बहुत सारा दिया हुआ है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे बोला गया है कि आप इस तरह का चीज़ भी जो है नहीं कर सकते हैं, मौत से संबंधित, शारीरिक चोट, मानसिकता, बीमारी, शारीरिक शोषण, यौन शोषण, इस तरह का चीज़ भी आप जो है वीडियो में नहीं बता सकते हैं या पोस्ट नहीं कर सकते। इसके अलावा आपत्तिजनक चीज़ भी बहुत सारा है, जैसे कि धमकी हो गया, इसके अलावा तस्करी, चोरी, बर्बरता, यहाँ पे बहुत सारा चीज़ दिया गया है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप खुद ही पढ़ लीजिएगा, ठीक है।
इसके अलावा यहाँ पे बोला गया है यौन से संबंधित, जैसे नग्नता, यौन क्रिया, यौन मुद्राएं, इसके अलावा यौन गतिविधि, यौन वस्तुएं। देख सकते हैं कितना लंबा चौड़ा यहाँ पे नियम और कानून यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा और भी बहुत चीज़ है, जैसे गाली बकना, मानहानि, अपमानजनक शब्द, इस तरह का। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप हिंदी में पढ़ के एकदम डिटेल में खुद ही पढ़ के समझ लीजिए, ठीक है, कि मुझे किस तरह का वीडियो जो है वो बनाना है और किस तरह का नहीं बनाना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है, सारा यहाँ पे लिखा हुआ है। आप खुद ही पढ़ के एकदम डिटेल से पढ़िए एकदम और समझ लीजिए, ठीक है। तो अब बात करते हैं दोस्तों कि इसे आने से हम कैसे रोक सकते हैं, यानी कि Content Monetization policy issue को आने से हम जो है कैसे रोक सकते हैं यदि आपके अकाउंट में ये जो है ये आ गया, ये आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। आपको अपने प्रोफाइल में नीचे जहाँ यहाँ कोने पे जो प्रोफाइल है राइट साइड में यहाँ क्लिक करेंगे, उसके बाद थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में आप जो है क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे क्रिएटर टूल्स में आप क्लिक करेंगे, तो उसके बाद यहीं पे आपको मोनेटाइजेशन स्टेटस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहीं पे आपको कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी का इशू देखने के लिए मिल जाएगा। यदि आप इसमें क्लिक करेंगे तो जितने भी वीडियो में आपका इशू आया हुआ रहेगा सारा वीडियो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसको फिक्स करने का एक ही तरीका दोस्तों कि आपको जो है इस रील्स को डिलीट ही करना पड़ेगा, यानी कि रील्स को आपको जो है आंख मूंद के डिलीट कर देना पड़ेगा, तभी आपका ये जो इशू है ये हट जाएगा। और यहाँ पे यदि आपको लगता है कि ये गलती से मिस्टेक से हुआ है, ठीक है, Instagram जो है ये मिस्टेक से ये वायलेशन आपको दे दिया है, तो इसको जो है दोस्तों आप रिव्यू करा सकते हैं, यानी कि Instagram के टीम को रिव्यू के लिए रिक्वेस्ट भेज के उनसे रिव्यू करा के इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो रिव्यू करने के लिए रिक्वेस्ट रिव्यू पे क्लिक करें, ठीक है, और कुछ नहीं करना है, सबमिट रिव्यू रिक्वेस्ट पे आपको क्लिक कर देना है। लेकिन आप तभी करें दोस्तों जब जो नियम कानून मैंने आपको बताया उस नियम कानून को आप पढ़ लीजिए और आपको हंड्रेड परसेंट आप श्योर हैं कि आपने जो है कोई भी मिस्टेक नहीं किया है, तभी आप जो है रिक्वेस्ट कीजिए, वरना आप जो है रिव्यू के लिए भेजेंगे तो आपके यदि एक या दो वीडियो में आया हुआ रहेगा तो और भी वीडियो में आ जाएगा। मेरा केवल एक ही वीडियो में आया हुआ था इस वाले वीडियो में, लेकिन जैसे ही मैंने रिव्यू के लिए भेजा आर नौ वीडियो पे आ गए, यानी कि इसको मिला के दस वीडियो पे हो गया। मेरा तो दिमाग ही ख़राब हो गया। उसके बाद मैंने सारे वीडियो को डिलीट कर दिया, केवल दो ही को छोड़ दिया। क्यों छोड़ दिया? क्योंकि इसमें अच्छे खासे व्यूज हैं। इस वाले वीडियो में दो मिलियन व्यूज है, जिसके चलते मैं इसको डिलीट नहीं कर रहा हूँ। बाकी सभी वीडियो को डिलीट कर दिया तो ये जो प्रॉब्लम है ये फिक्स हो गया। यहाँ पे दिखा रहा था नौ, ठीक है, तो यहाँ पे अब दो बच गया, सात वीडियो मैंने डिलीट कर दिया। लेकिन इस वाले वीडियो को डिलीट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसमें दो मिलियन व्यूज है और अभी भी व्यूज आ रहे हैं और इसमें करीब चार पाँच लाख के करीब व्यूज है, तो इसको भी डिलीट नहीं कर रहा हूँ। तो अब सबसे अहम चीज़ पे बात करते हैं दोस्तों कि यदि हम मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू को छोड़ देते हैं, यहाँ पे जो भी हमारा वायलेशन आया हुआ है, तो इससे हमारे अकाउंट को क्या असर पड़ेगा, क्या हमारा अकाउंट डिलीट हो जाएगा? तो इसका जवाब है दोस्तों कि हमारा अकाउंट जो है दोस्तों ये डिलीट नहीं होगा। ये हो गया कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू।
मतलब कि इससे आप जो है अर्निंग केवल नहीं कर सकते हैं। जैसे कि अभी Instagram में गिफ्ट के थ्रू से अर्निंग हो रहा है, बोनस के थ्रू से हो रहा है, तो वो सब आपको नहीं मिलेगा इस वीडियो में, ठीक है। बस यही नुकसान है, बाकी कोई भी अदर आपको नुकसान नहीं है। क्योंकि यहाँ पे देखिए पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी है और यहाँ पे कम्युनिटी गाइडलाइंस, इसमें हमारा जीरो जीरो दिखा रहा है, ठीक है। तो ये जो है नीचे वाला कम्युनिटी गाइडलाइंस, ये बहुत खतरनाक है, इसमें अकाउंट डिलीट होने का खतरा रहता है, ना कि कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी में। जैसे कि मैं दो वीडियो को छोड़ दिया हूँ, देखिए सत्रह अगस्त को आया था, इसे भी छोड़ दिया हूँ, और सात जुलाई को आया था, देखिए जुलाई में आया था, अब अगस्त भी समझिए खत्म होने वाला है, जुलाई अगस्त मतलब दो महीना हो गया, तो मेरे अकाउंट पे अभी भी कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यदि आपको लगता है दोस्तों कि आपको अपने अकाउंट को एकदम नीट एंड क्लीन रखना है, यहाँ पे सारा चीज़ जो है ये जीरो जीरो होना चाहिए, किसी में कोई भी इशू नहीं होना चाहिए, तो आप इन वीडियो को डिलीट कर दीजिए, तो आपका अकाउंट एकदम क्लीन हो जाएगा। यदि आपको लगता है कि वीडियो में बहुत सारा व्यूज है, हम वीडियो को डिलीट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक ही तरीका होता है इसमें, या तो रिक्वेस्ट या तो डिलीट। रिक्वेस्ट करेंगे तो फिक्स हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, डिलीट करेंगे तो हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगा। यदि आपको लगता है कि हमारे रील्स के वीडियो में अच्छा खासा व्यूज है तो आप डिलीट ना भी करें, जिस तरह मैं छोड़ दिया हूँ दो महीने से, अकाउंट पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके मन में जितने भी सवाल होंगे कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू से रिलेटेड, सारे सवालों का जवाब आपको मिल गया होगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं दोस्तों। यदि आपका कोई सवाल हो दोस्तों फेसबुक और Instagram से रिलेटेड, तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करूँगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind Dosto.